नमस्कार and welcome to editorials and articles analysis series of Curiously Education. मैं हूं Prashant mavani. दोस्तों आज हमारे टेबल पर है चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। पहला ये वाला जो है ना, ये महुआ मोइत्रा का जो केस है उसके साथ जुड़ा हुआ टॉपिक है। फिर मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी आरबीआई की एमपीसी जो है, तो बाई मंथली पॉलिसी में क्या डिसीजन लिया उसको देखेंगे। कॉप 28 के साथ जुड़ा हुआ बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हमें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में पढ़ने को मिल रहे हैं। एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर भी एक बहुत ही सुपर्ब आर्टिकल आज हम डिस्कस करने वाले हैं। So this are the most important items on our table. आगे बढ़े उससे पहले dear friends, please do share this video with other students. और पॉजिटिव कोट की शुरुआत करें तो when you feel like quitting think about why you started. जब आपको ऐसा लगे कि बस अब बहुत हो गया, तब एक बार ये चीज जरूर सोचिएगा कि आपने जो भी आप कर रहे हैं उसकी शुरुआत क्यों की थी, right? Not how, not what. ये प्रश्न नहीं पूछना how I started, what I did at that point of time और what are the reasons I started. No, I want you to focus on why, why you started. सोचिएगा इसके बारे में। और जब भी इस प्रकार के हम प्रश्न पूछते हैं ना वाई वाले, तो we have to go bit deeper inside us. हमें अपने ही अंदर झांकना पड़ता है। And when we do that we realise कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ होते होते वहां पर हम कंक्लूजन पर पहुंच जाते हैं कि चलो अब क्विट नहीं किया जा सकता, इतनी सारी चीज़ें जो हैं वो हमने ऑलरेडी कर ली, इतनी मेहनत कर ली है तो अब इसको क्विट नहीं करते। Now dear friends, uh, I would like to start with this one. Economy के साथ जुड़ा हुआ, फाइनेंस के साथ जुड़ा हुआ, और ख़ास करके आप में से जितने स्टूडेंट्स जो बैंक की तैयारी, बैंकिंग एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, राइट, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो ऑफकोर्स UPSC और State PCS के लिए तो ये इंपॉर्टेंट ही है, लेकिन पर्टिकुलरली बैंकिंग एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले के लिए भी ये आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Prolonged pause, RBI again keeps key lending rates unchanged. I believe कि अब आपका लेवल इतना तो है ही और होना भी चाहिए कि लेंडिंग रेट क्या है ये तो आपको पता है, right? It's basically repo rate जो है इसको आरबीआई ने फिर से जैसा है वैसा ही रखा है, अनचेंज्ड रखा है। तो आपके लिए एक प्रश्न है, अगर आप कोई चीज इंक्रीज करते हैं तो कहा जाता है कि आपने एक डिसीजन लिया, अगर आप कोई चीज़ डिक्रीज करते हैं तो भी कहा जाता है कि आपने कोई, आपने एक डिसीजन लिया, लेकिन आप जैसे है वैसे ही चीज़ों को रखते हैं, तो क्या हम कह सकते हैं कि वो भी एक डिसीजन ही है? जी हाँ, वो भी एक डिसीजन ही है। तो सोच समझकर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, आरबीआई ने ये रेपो रेट जो है या फिर लेंडिंग रेट जो है, इंटरेस्ट रेट जो है, इसको अनचेंज्ड रखा है। और इस आर्टिकल का नाम क्या है? प्रोलॉन्ग्ड पॉज। एक लंबे समय से पॉज है किस चीज के ऊपर? रेपो रेट जो है इसको इंक्रीज नहीं किया है, जैसा है वैसा ही एक लंबे समय से रखा है।
अब आरबीआई मेंटेन्स की rates for fifth consecutive time, ये पांचवी बार ऐसा हुआ है, राइट। कॉन्सिक्यूटिव यानी कि कंटिन्यूसली पांच ऐसी बाई मंथली पॉलिसीज आ गई और उस पांचों के पांच में है, यानी कि बाई मंथली यानी कि दो महीने में एक बार होने वाली चीज, राइट। तो आप समझ लीजिए कि दस महीनों से, और वी कैन ऑल्सो से रफली स्पीकिंग लगभग लगभग एक साल से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो की रेट्स हैं उनको जैसा है वैसा ही रखा है। और इन्फ्लेशन जो है वो definitely Reserve Bank of India की प्रायोरिटी है, हम सब जानते हैं। इसके पहले भी हमने डिस्कशन की थी और डिस्कशन अगर नहीं भी की है तो भी कोई बात नहीं, आप भी कुछ ना कुछ चीज़ें जो है वो खरीदने के लिए जाते होंगे। आपके घर में भी ये बात डेफिनेटली होती होगी कि चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगी हो चुकी हैं। भले ही आपके घर के पार्किंग में अगर फेरारी भी है तो भी ये शब्द जो है वो डेफिनेटली आपको घर में सुनने को मिले ही होंगे कि चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी हैं। तो हर एक घर में ये डिस्कशन होती है। एंड रिमेंबर, अगर ये एक इतना बड़ा मुद्दा है, एक इतना बड़ा टॉपिक बन जाता है या फिर इश्यू बन जाता है कि प्राइस राइज जो है, मीन्स हमारे देश की एक बात बता दूं, प्राइस राइज की वजह से या फिर महंगाई की वजह से सरकारें जो हैं वो भी गिर जाती है, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली ये चीज है। लोगों को डायरेक्टली इसकी जो पिंच है ये फील होती है, इसका जो पेन है वो फील होता है। तो धीरे धीरे फिर सरकार की तरफ जो है ना वो लोगों का गुस्सा, मीन्स आप अच्छे रोड्स देंगे, आप अच्छी हॉस्पिटल्स देंगे, बहुत सारी चीज़ें देंगे, लेकिन जो जेब में से जो रोज़ सौ की नोट, फाइव हंड्रेड की नोट कम हो जाती हैं, कई लोगों के लिए एक हज़ार, कई लोगों के लिए दो हज़ार कम होने लगते हैं, तो वो जो चीज़ है ना वो फील होती है कि नहीं नहीं यार ये चीज़ें जो है वो सही नहीं चल रही। सो सरकार इसको बहुत ही सीरियसली लेती है और इसके लिए ही dedicated Reserve Bank of India को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है सरकार के द्वारा कि आपको मेक श्योर करना है कि इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में रहे। इन्फ्लेशन की लोअर रेंज टू परसेंट और हायर रेंज जो है वो सिक्स परसेंट की है और आइडियली तीन परसेंट के आसपास अगर है तो दैट इज गुड थिंग। लेकिन मैं नो कि बहुत सारे रीजंस की वजह से, कुछ ग्लोबल रीजंस थे, कुछ क्लाइमेट चेंज के रीजंस थे, कुछ हमारे रीजंस थे, तो ये सारे अलग-अलग रीजंस की वजह से ये इन्फ्लेशन जो है ये क्रॉस कर गया सिक्स परसेंट की जो अपर लिमिट है उसको। तो महंगाई हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी। अब धीरे-धीरे चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल में आ रही हैं, बट स्टिल चीज़ें जो हैं वो आज भी उतनी एक्सपेंसिव ही हैं। तो इन्फ्लेशन जो है ये इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एक प्रायोरिटी बन जाती है। सरकार ने भी जिम्मेदारी दी है और सरकार ने जिम्मेदारी दी है उसके पीछे भी रीज़न, और in terms of economy as well it is very very important कि चीज़ों की प्राइस जो है वो कम रहे। लॉजिकल बात है, अगर चीज़ों की प्राइस मीन्स महंगी होगी, जब कोई चीज़ जो है ना अफोर्डेबल से जब महंगी बन जाती है तो लोग उनको खरीदना बंद कर देते हैं।
तो इन जनरल इन्फ्लेशन का मतलब मीन्स इन्फ्लेशन की डेफिनेशन ही यही है कि इन जनरल सारी चीज़ों की प्राइस जब इंक्रीज हो जाती है तो इसको हम कहते हैं मुद्रास्फीति या फिर इन्फ्लेशन। पैसों की वैल्यू कम हो जाती है और चीज़ें जो हैं उसकी प्राइस बढ़ जाती है। तो ऐसे समय में लोग जो है वो पैसा खर्च करना पसंद नहीं करते क्योंकि ऑलरेडी चीज़ें जो हैं वो मीन्स महंगाई जो है वो बढ़ चुकी है। तो ये इसकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, ये प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग्स है। अगर आप चीज़ों को पढ़ेंगे, समझेंगे तो फिर याद रखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। हाँ, ये कुछ आंकड़े जो हैं वो अप एंड डाउन आपको याद रखने पड़ेंगे, लेकिन ओवरऑल कॉन्सेप्ट एक बार क्लियर हो जाए उसके बाद कभी आप इसको भूल ही नहीं सकते, isn't it? That's the beauty of knowledge. तो इन्फ्लेशन जो है अक्टूबर में ये 4.87% हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी आरबीआई जो है it is bit cautious. RBI सोच समझ कर चल रही है और आरबीआई जो है वो चीज़ों को बैलेंस करके चल रही है। स्टेबिलिटी और ग्रोथ, ये दोनों चीज़ों जो हैं उसका एक अच्छा बैलेंस करके आरबीआई जो है वो आगे बढ़ना चाहती है। अब फूड प्राइसेस जो हैं इसमें नियर टर्म में आपको अनसर्टेनिटी नज़र आ सकती है, ऐसा आरबीआई का एक फोरकास्ट है, एक समझना है कि आने वाले समय में, फॉर एग्जांपल अभी दिसंबर चल रहा है और ये कहा जाता है कि आने वाले जो तीन महीने हैं ना, फॉर एग्जांपल जनवरी, फरवरी और मार्च, तो इसमें फूड की प्राइस जो है वो इंक्रीज होने के चांसेस हैं। सो दैट्स द रीज़न कि आरबीआई जो है वो सोच समझ कर रेट को कम नहीं कर रही। भले ही इन्फ्लेशन जो है वो सिक्स परसेंट के नीचे आ गया है, लेकिन फिर भी रेपो रेट जो है उसको कम करने की कोई अभी आरबीआई ने मीन्स अभी सोचा नहीं है। अब ड्यूशे बैंक जो है उसका कहना यह है कि जून 2024 तक ये पॉज जो है वो वैसा का वैसा ही रहेगा। रेपो रेट में किसी भी प्रकार का चेंजेस जो हैं वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके पीछे दूसरा भी एक रीजन है, दैट इज लोकसभा इलेक्शन। तो अभी जो इंटरेस्ट रेट है यही इंटरेस्ट रेट को लोकसभा इलेक्शन के बाद जब रिजल्ट्स आएंगे और जब नई सरकार बनेगी उसके बाद शायद शायद चेंजेस जो है वो किए जाए। RBI revises financial growth forecast to seven percent from six point five percent, क्योंकि जो हमारा क्वार्टर टू है, चार क्वार्टर्स होते हैं ना, quarter one, quarter two, three and Q three and Q four, और वन एच और वन टू एच ऐसे लिखा जाता है, first half and second half, right. तो पहले छः महीने और बाकी के छः महीने। तो यहाँ पर क्वार्टर वन में अप्रैल मई जून, फिर जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर एंड जनवरी फरवरी मार्च। तो इस प्रकार से एक साल के चार टुकड़े किए गए, तीन तीन महीने का एक क्वार्टर, ठीक है। तो जो हमारा सेकंड क्वार्टर है ना, इसमें इंडिया का ग्रोथ जो है ये 7.6% रहा, which is very very impressive.
तो ये इंप्रेसिव ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने ये कहा है कि इस साल, पूरे साल का इस फाइनेंशियल ईयर में भारत की इकोनॉमी जो है उसका ग्रोथ 6.5 परसेंट से नहीं लेकिन 7 परसेंट से हमारा जो ग्रोथ है वो होने वाला है। और कोर इंडस्ट्रीज़ को अगर आप देखेंगे, कोर इंडस्ट्रीज जो आठ ऐसी चीज़ें हैं ना जो कोर इंडस्ट्री का पार्ट है, बताइए वो कौन सी आठ चीज़ें हैं, ये पता होना चाहिए, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। This is a question number one for you today. तो ये कोर इंडस्ट्री इंडेक्स जो है तो इसने 8.1 परसेंट से ग्रोथ रजिस्टर किया सितंबर में। तो बेसिकली अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इतनी अच्छी रिकवरी है, दैट मीन्स कि हमारी इकोनॉमी जो है वो रोबस्ट है, रेजिलिएंट है और इसकी वजह से ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छा होगा। ठीक है, so this are the positive things that we can see from this particular decision of Reserve Bank of India. Now, dear friends, let's talk about this one. Bad precedent. The expulsion of uh, Mahua Moitra, MM, मैं इनको MM कहूँगा, it will be much easier for me, या फिर M। तो यहाँ पर जो M है उनको एक्सपल, इनका एक्सपल्जन हुआ है, राइट, उनको पार्लियामेंट से हटाया गया है। तो यहाँ पर ये बहुत बड़ा प्रश्न जो है वो उठाया जा रहा है। अब M जो है उनको लोकसभा से निकाला गया एट्थ दिसंबर को, और एथिक्स कमेटी का रिपोर्ट जो है, इस रिपोर्ट के आधार पर वॉइस वोटिंग की गई और इस वॉइस वोटिंग में जो मेजोरिटी वॉइस है वो ये है कि एम जो है उनको निकाल देना चाहिए। अब कमेटी जो है उनके रिकमेंडेशंस जो आए थे तो उसमें ये कहा कि ये जो एम है तो उन्होंने जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, जो उनको एज ए एमपी के तौर पर जो प्रिविलेजेस मिलते हैं तो उनका उल्लंघन किया है, और इसी के साथ साथ जो गृह हैं तो इनका भी कंटेम्प्ट किया है, राइट। उनको कंटेम्प्ट को क्या कहते हैं, हम कई बार हिंदी फिल्मों में भी देखते हैं, राइट, तौहीन, ये अदालत की तौहीन है तो कंटेम्प्ट किया। तो वैसे जो गृह हैं, राइट, उसका उन्होंने एक तौहीन किया, उनको इंसल्ट किया इस प्रकार से, उनकी एक्शन की वजह से उनका मान जो है वो कम हुआ है गृह का, यानी कि हाउस का। और यहाँ पर जो ये एथिक्स कमेटी है ना, उन्होंने ये कहा कि 2005 में कुछ ऐसे एमपीज जो हैं उनको निकाला गया था, cash for query sting operation चला था। तो उसमें क्या था कि ये स्टिंग ऑपरेशन में कुछ हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो हैं, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो थे, तो उनको ये स्टिंग ऑपरेशन में देखा गया कि भाई हाँ हम आपके लिए प्रश्न पूछ लेंगे, आप हमें पैसे दीजिएगा। तो दिस वाज द थिंग, इस इसलिए इसको कैश फॉर क्वेरी कहा जाता है। तो ये वीडियो जो है वो सामने आया, मीन्स ये प्रॉपर वीडियो में दिखाई दिया और फिर इनको हटाया गया, राइट, इनको एक्सपेल किया गया।
अब यहाँ पर एम जो हैं उनके खिलाफ इतने कोई खास स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है। This is something that we need to keep in mind. दूसरी चीज, कमिटी ने ये कहा है कि जो एम है उन्होंने अपना क्रेडेंशियल्स, क्रेडेंशियल्स यानी कि आईडी पासवर्ड जो है, एज एन एम, जब आप एमपी बनते हैं तो आपको आईडी पासवर्ड दिया जाता है, आप एक्सेस कर सकते हैं वेबसाइट एंड थिंग्स, और उसमें जो ड्राफ्ट बिल्स हैं उनको देख सकते हैं, तो क्या क्या चीज़ें हुई, ये सारी चीज़ें, राइट। कुछ ऐसी चीज़ें जो पब्लिक के सामने नहीं होती हैं, एज एन एमपी आपको ये कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं कि हाउस में क्या चल रहा है थिंग्स। तो यहाँ पर आईडी पासवर्ड जो है उन्होंने शेयर किया एक हीरानंदानी जो है उनके साथ, ये इल्ज़ाम उन पर है। But the thing is, the reality is कि जो भी हमारे एमपी हैं और जितने जो जो हमारे एमपीज हैं और जो हमारे एमएलएज हैं, डू यू थिंक कि वो खुद अपने कंप्यूटर पर बैठकर या फिर अपने लैपटॉप पर बैठकर खुद लॉगिन करके वो लोग चीज़ों को यूज़ करते होंगे, हर बार करते होंगे? The answer is no. Means of course क्या आपको या मीन्स पीएम मोदी साहब जो हैं हमारे, राइट, तो क्या डू यू थिंक कि उनको आईडी पासवर्ड जो है वो ये सारे अलग अलग अकाउंट्स के आईडी पासवर्ड याद होंगे? नहीं, उनके लिए डेडिकेटेड स्टाफ होता है। तो वैसे ही जो हमारे एमपीज हैं ना, सारे के सारे एमपीज, और कमेटी ने भी ये माना है कि committees acknowledges committee acknowledges MPs sharing login credentials. Login credentials जो है वो शेयर करते हैं, ऐसे कुछ अपने असिस्टेंट है उनके साथ। तो ये चीज़ें तो हैं, ये चल रही है, लेकिन इनके ऊपर ये जो एम है उनके ऊपर ये भी कहा गया है कि भाई आपने ये लॉगिन पासवर्ड और ये क्रेडेंशियल्स जो है वो शेयर किए तो ये आपने एक बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया है और आपने जो हमारे देश की नेशनल सिक्योरिटी है तो उनको भी एंडेंजर किया है। 490 पेज, 95 पेज का ये जो रिपोर्ट है उसको टेबल पर रखा गया और उसी दिन पर वोटिंग भी हो गई। अब ऑपोजिशन जो है, ऑपोजिशन के जो भी लीडर्स हैं, एमपीज हैं, तो उनका कहना ये था कि भाई हमें डिटेल्ड डिस्कशन इसके ऊपर करनी है और क्योंकि ये 495 पेज का रिपोर्ट है तो हमें एक दिन के अंदर हम इसको पढ़ नहीं सकते, तो हमें थोड़ा वक्त मिलना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, मेजोरिटी से उनको निकाला गया, विच इज नॉट राइट. चलो उन्होंने गलती की है, कमेटी ने पाया कि उन्होंने गलती की है तो चलो उन्होंने गलती की है, राइट, ये कमेटी ने डिसाइड किया, कमेटी के लोगों ने डिसाइड किया है, I am not questioning that. लेकिन सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है दैट इज दिस वन. बाकी सारी चीज़ें हो सकता है एम की गलती हो, आई एम मीन्स वो वो जाने, उनकी पार्टी जाने, राइट, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिक्स पर कैसे चल रही है वो सारी चीज़ें वो जाने। लेकिन the most important thing is हमारी डेमोक्रेसी को ध्यान में रखें अगर हम, तो सिंपल चीज़ जो है वो ये है कि अगर ऑपोजिशन के लोग, और ऑपोजिशन के लोग को किसने वहाँ पर भेजा है, क्या वो सैटन से आए हैं, क्या वो चांद से आए हैं? नहीं, वो हमारे देश के ही लोग हैं और हमारे देश के लोगों ने ही वोट करके ऑपोजिशन के जो भी एमपीज हैं उनको वहाँ पर बिठाया है।
तो अगर एमपीज ये कह रहे हैं कि उनको डिस्कशन करनी है तो ये चीज़ होनी चाहिए। This is something that we are missing. इस चीज़ पर सीरियसली डिस्कशंस होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए इस चीज़ पर। हमें हमारे जो एमपीज हैं ना उनको ये प्रश्न पूछने की ज़रूरत है कि भाई आप पार्लियामेंट में डिस्कशंस जो हैं वो क्यों नहीं हो रही है। और हर एक एमपी, हर एक एमपी को, देश के सभी लोगों को पूछने की ज़रूरत है कि क्या चल रहा है, क्यों डिस्कशंस नहीं, क्यों क्वालिटी डिस्कशंस नहीं होती है, क्यों लड़ाई झगड़ा और ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। क्या इसलिए हमने ये अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के एमपीज को वोट देकर वहाँ पर बिठाया है? Number one. Number two, this applies to MLAs as well. जो हमारे राज्य की जो असेंबली होती है तो वहाँ पर हमारे एमएलएज जो हैं, तो यहाँ पर भी यही सिनारियो देखने को मिल रहा है। देखिए, पूरा देश डिबेट, डिस्कशन और ये सारी चीज़ों से बना है, डिसेंट, डिस्कशन, राइट, ये सारी चीज़ें पार्ट होती है डेमोक्रेसी की। तो जितनी डिस्कशन होगी उतना फायदा होगा। और अब ये सारी चीज़ें भी ख़त्म कर देने की ज़रूरत है। ये विंटर सेशन, ये मॉनसून सेशन है तो आता है, बजट सेशन आता है, व्हाट इज दिस? ये अब ख़त्म करो। अब टेक्नोलॉजी और सारी चीज़ें हमारे पास हैं, राइट। ट्वेंटी फोर, चलो ट्वेंटी फोर बाई सेवन तो नहीं हो सकता, but I would say three sixty five days जो हैं ये चलता ही रहे। चलो हॉलीडेज और ये सारी चीज़ों को आप माफ़ कर दो, बाकी के टाइम पर no vacation, continuous continuously house जो है उसमें डिबेट, डिस्कशंस और ये सारी चीज़ें, मीन्स मेन काम जो है इन लोगों का, ये काम करते रहे और इसी के साथ वो फिर अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसका काम करें। वो फ्री ही नहीं होना चाहिए। आई एम नॉट लाइक, ऐसा नहीं है कि उनके ऊपर कोई गुस्सा है हमारे एमपीज और एमएलएज पर, वो भी हमारा ही पार्ट है, वो इसी समाज के हैं, राइट, इसी देश के हैं, हमारे, हमसे, हम, मैं, हम, हम में से ही वो हैं एक। लेकिन ये सिस्टम जो है वो अपग्रेड करने की जरूरत है। जैसे जो जुडिशियरी है तो उसमें अब वेकेशन की ज़रूरत नहीं है। उस समय पर जो ब्रिटिश राज हुआ करता था तो गर्मी होती थी तो वो वेकेशन में चले जाते थे। अब तो आप फुल 24 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर सेट कर दीजिए और काम करते रहिए, ट्वेंटी फोर बाई सेवन इलेक्ट्रिसिटी है। तो अब ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं ना, उनको ख़त्म करने की ज़रूरत है, तब जाकर कोई तरक्की जो है वो शायद हमें देखने को मिले। Next level in AI, artificial intelligence, artificial general intelligence will, will pose a new set of challenges. Uh, artificial general intelligence, right? अब रिपोर्ट ये आया है, अब ये रूमर्स हैं या फिर मीडिया में बातें आई हैं, राइट? इसको बेसिकली यहाँ पर रिपोर्ट ही कहा गया है। और मैंने इसका बहुत ही means as you can see right के जो न्यूज़पेपर्स में, आर्टिकल्स में, एडिटोरियल्स में जो लाइंस होती है तो hardly I copy them, right, वरना मैं उनको रिफ्रेज ही करता हूँ। मैं एज ईजी एज पॉसिबल हो आपके लिए तो ऐसे ही सेंटेंसेस में लिखता हूँ। तो रिपोर्ट्स ये कहती है, सजेस्ट करती है, ओपन एआई जो है इसमें एक नया ब्रेक थ्रू हमें देखने का, नया ब्रेक थ्रू का मतलब होता है नया इनोवेशन, एक नई चीज़ देखने को मिली है। जो अल्टमैन है ना, तो उनके रिमूवल से पहले उन्होंने ये कहा था कि एक नई चीज़ जो है वो हम लॉन्च करने वाले हैं, फिर उनको उनको रिमूव किया गया, वापस वो आए हैं। लेकिन यहाँ पर ये बात बताई जा रही है कि एक नई चीज़ जिसका नाम है क्यू स्टार, यहाँ पर क्यू और यहाँ पर स्टार देख सकते हैं, तो इसको प्रोनाउंस करते हैं क्यू स्टार। अब ये क्यू स्टार जो है ये एक नया एल्गोरिथम है और ये इतना ताकतवर बन सकता है, इट्स लाइक एक ऐसा दिमाग जो खुद चीज़ों को सीखने लगे। फॉर एग्जाम्पल एक ह्यूमन ब्रेन जो है, तो कैसे हम धीरे मीन्स जब पैदा होते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आते हैं, राइट, कुछ ऐसे प्रोग्राम्स जो हैं वो इंस्टॉल होते हैं। इट्स लाइक जब हम फ़ोन खरीदने के लिए जाते हैं तो फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे ऐप्स होते हैं, कुछ सेटिंग्स होते हैं, वो डिफ़ॉल्ट होते हैं। वैसे ही हम जब पैदा होते हैं तो कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के साथ पैदा होते हैं। उसके बाद हम कौन-कौन से ऐप्स डाउन डाउनलोड करते हैं, कितनी मेहनत करते हैं, क्या करते हैं, हमारा क्या इंटरेस्ट है, क्या हमारे एक्सपीरियंस एक्सपीरियंसेस रहे, ये सारी चीज़ों की इम्पैक्ट जो है वो हमारी पर्सनालिटी और हमारे जीवन और बहुत सारी चीज़ों पर इसकी मीन्स वो हमें देखने को मिलता है, right, that we all know. तो यहाँ पर जो ये आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस है, ए जी आई जो है, तो ये ए जी आई जो है इसकी यही ताकत है कि वो खुद चीज़ें जो हैं वो सीख सकता है। New A I model Q star combines Q that is learning and A A star. तो ये रूमर की गई, मीन्स अभी रूमर ये आ रही है कि जो हाई स्कूल मैथ्स हैं उनके जो प्रॉब्लम्स हैं तो इनको 100% एक्यूरेसी से सॉल्व करने की ताकत है। अब चैट चैट जी टी जीपीटी और ये जो है ना, ये chat GPT four fourth version जो है तो ये 70% एक्यूरेसी से काम करता है, लेकिन यहाँ पर क्यू स्टार जो है ये 100% एक्यूरेसी से स्टार करता है। इसका मतलब 100% एक्यूरेसी से परफॉर्म करता है। इसका मतलब ये है कि इसके पास लॉजिकल रीजनिंग की कैपेबिलिटीज जो है वो आ चुकी है। और अगर ये बात सच है तो आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस एजीआई जो है वो धीरे धीरे खुद ताकतवर बनता जाएगा, खुद जो है वो रीजनिंग करने लगेगा, चीज़ों को डिसाइफर करने लगेगा और पैटर्न्स जो हैं उसको रेप्लिकेट करने लगेगा। तो बहुत ही हाई लेवल इंटेलिजेंट, बहुत ही हाई लेवल का ये इंटेलिजेंट मशीन बन जाएगा। अभी जो करंट एआई है ना, that is very very limited, right, ये कुछ स्पेसिफिक चीज़ों के लिए डिज़ाइन किया गया है और अब इसकी वर्सिटैलिटी जो है वो इंक्रीज होती जाती है। एंड दैट्स द रीज़न कि इसको रेगुलेट करने की ज़रूरत है। What is the meaning of regulate? Regulate का मतलब बेसिकली आप समझ लीजिए कि आपको इसको लेकर रूल्स बनाने की ज़रूरत है, नियम, डूज कौन सी चीज़ें करनी चाहिए and don'ts, right, yes and no's, क्या कर सकते हो और क्या नहीं कर सकते हो, क्या अलाउड है क्या नहीं अलाउड है, ये सारी चीज़ें। तो इसकी खास ज़रूरत है। और ये बाकी के जो मॉडल्स हैं ना वो स्टेटिस्टिक्स और इन सारी चीज़ों पर काम करते हैं, मीन स्टेटिस्टिक्स पर ही बेसिकली काम करते हैं। लेकिन अब ये एक नए लेवल पर जा रहा है। ये AGI, so true AGI surpasses humans in solving vast problems. ये हमको भी टेक ओवर कर लेगा बड़े बड़े प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। और हो सकता है कि ये खुद आकर नई नई थियरीज हमें दे, हो सकता है कि ये खुद आकर कोई नए साइंटिफिक इनोवेशंस करे, कोई नए मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स जो हैं उनको सॉल्व करे, या फिर नए प्रॉब्लम्स हमारे सामने रखे और फिर सॉल्व करे। तो मीन्स जितना हम इमेजिनेशन ले जाए उतनी चीज़ें जो है वो करने की क्षमता जो है वो एजीआई की हो सकती है। अभी जो सामने चीज़ें आई हैं कि अगर ऐसा है तो, राइट, और ये खुद curiosity, self will, self preservation, इस प्रकार के ट्रेड्स भी दिखा सकता है। It's like just like human being, right, एक प्रकार की अवेयरनेस इसके अंदर आ जाएगी। तो ये सुनने में तो सही लगता है, लेकिन it is also very very dangerous, right, कि ये किस प्रकार में चीज़ें जाएंगी, क्या फिर ये फ्यूचर में ह्यूमन बींग्स को भी ख़त्म कर सकता है। There are so many questions that we we have to ask. तो मिस्टर अल्टमैन जो हैं उन्होंने अभी इस चीज़ को लेकर कोई ऐसी ख़ास बात नहीं बताई, लेकिन कंप्यूटर साइंस कम्युनिटी जो है तो इसमें इस प्रकार की रूमर्स चल रही है कि ऐसा कुछ डिस्कवर किया गया, ऐसा कोई नया ब्रेक थ्रू जो है वो देखने को मिला है। COP 28 changing the narrative, targeting coal means shifting the burden of the transition to countries that cannot afford even dirty energy to meet the needs of their people. अभी आपने देखा ना कि इंडिया ने कह दिया कि भाई ये कोल बंद करने की बात जो है वो आप भूल जाइए। हमने फेज आउट और फेज डाउन के बारे में भी बात की थी, चाइना ने भी यही बात बताई है, और दूसरे जो देश हैं वो भी इस चीज़ को इसलिए रिजेक्ट कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर डेवलप्ड देश अगर कोयले को टारगेट कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि वो डेवलपिंग देशों को कुछ करने ही नहीं देना चाहते। क्या कॉप 28 दुबई में चल रही है, अब ये सेकंड वीक में एंटर हो चुका है और एक तरफ युद्ध चल रहे हैं, दो युद्ध एक्टिव हैं, और दूसरी तरफ वीनो के ये एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स जो हैं इसकी वजह से भी सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं तो वो गरीब व्यक्ति हैं, राइट। अब जो अमीर देश हैं, अब देखिए जो दुनिया का एपेटाइट है एमिशन का वो भी अब धीरे धीरे सैचुरेशन पॉइंट पर पहुंच रहा है। और जो अमीर देश हैं वहां पर आप देखिए कुछ दिनों पहले यूएसए ने क्या कहा कि भाई हम हमारे टैक्स पेयर के पैसे जो है वो क्लाइमेट चेंज के लिए ऐसे ही नहीं दे सकते। What do you mean by ऐसे ही नहीं दे सकते? सबसे ज़्यादा नुकसान ही आपने क्रिएट की। और आज जिस हिसाब से यूएसए ऑयल एक्सट्रैक्ट कर रहा है, हमने डिस्कशन की थी ना कि सबसे ज़्यादा ऑयल निकाल रहा है अभी, जितना सऊदी नहीं निकाल रहा है उतना ये निकाल, जितना कतार गैस नहीं निकाल रहा है उतना यूएसए निकाल रहा है, क्योंकि उनको ये सारी चीज़ें मिली है, राइट, एक्सप्लोरेशन में।
तो यहाँ पर वो ये नाटक करे, ये खास करके डेवलप देश, दिस इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। और ये भी याद रखने की ज़रूरत है कि नेचुरल गैस जो है ना, it is okay, it is bit cleaner, लेकिन नेचुरल गैस भी फॉसिल फ्यूल ही है और इसकी भी क्लाइमेट फुटप्रिंट होती ही है। तो यहाँ पर अगर वो ये कह रहे हैं कि भाई कोयले को बंद कर दो, तो डेवलपिंग देश करेंगे क्या? क्या आप पैसे देंगे हमें कि हम रिन्यूएबल एनर्जीज जो हैं उन पर, और आपके पास जो जो टेक्नोलॉजीज हैं, क्या ये सारी की सारी टेक्नोलॉजीज आप फ्री में हमारे साथ शेयर कर दोगे? चलो अच्छी बात है, लॉस एंड डैमेज फंड जो है उसके ऊपर एक प्रकार का एग्रीमेंट हुआ, लेकिन हम सब जानते हैं कि ये फंड्स जो है वो अपने आप में पर्याप्त नहीं है। तो चलो हमने इस चीज़ को मान लिया कि चलो अभी शुरुआत तो कर दी है, अच्छी बात है, फर्स्ट स्टेप तो उठाया है, धीरे धीरे करके चीज़ें जो है वो सही हो जाएगी। लेकिन कंडीशनलिटीज़ हमारे ऊपर डालने की अगर कोशिश करोगे, खास करके डेवलपिंग देशों पर और वल्नरेबल देशों पर, आपकी एक्शंस की वजह से बहुत सारे देश जो हैं वो प्रभावित हो रहे हैं, बहुत सारे देशों में कितनी सारी बर्बादियां हो रही हैं, और आप पैसे देने के जब भी बात आती है तब you are not you know putting your hands in the pocket और in your wallet to be precise, तो दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। और हमेशा पैसों को लेकर ही ये इश्यू जो है वो हमें देखने को मिलता रहा है। हम सब जानते हैं कि हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस से नीचे तापमान रखने की ज़रूरत है, लेकिन अब धीरे धीरे चीज़ें जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल होती जाती हैं, जो हो, होती जा रही, means it's going out of control. Means कुछ दिनों पहले का वो आर्टिकल याद है ना कि 2023 में ही कुछ ऐसे दिन थे जिसमें ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो है वो 2 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा था। ये अपने आप में चिंता का विषय है या नहीं? अभी हम बात कर रहे थे कि आप देख लीजिए 2011 से 2020 वाला जो जो दशक है, या फिर उससे पहले का जो है 2001 से लेकर 2000 वाला दशक, तो यू विल फाइंड कि ये सबसे हॉटेस्ट था, फिर ये अब से सबसे हॉटेस्ट है। I am sure 2023 से 2021 से 2030 वाला जो है तो it's going to be hotter than this too. तो ये बढ़ता ही जाएगा और जितना हम डिले करेंगे उतना इसका कॉस्ट जो है वो भी बढ़ता ही जाएगा। तो कई बार कॉप की डिस्कशंस जो हैं वो पैसों को लेकर बंद हो चुकी हैं, लेकिन अब ये जो दुबई हैं, दुबई यानी कि जो यूएई हैं, तो उन्होंने कहा है कि भाई चलो पैसों को लेकर चीज़ें जो हैं वो डिस्कस कर लेते हैं, बातचीत कर लेते हैं। और ये जो कॉप 28 है उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होगी, that is global stock take. इसको जीएसटी कहते हैं, ग्लोबल स्टॉक टेक। और you know what is global stock take, इसको लेकर मैंने अलग से वीडियो भी बनाया है। एक चीज़ याद रखिएगा कि ये जो पैसे वाले देश है ना, वो जो पैसे देते हैं जब, तो इट्स नॉट लाइक कि वो हमें दान में पैसे देते हैं, इट्स नॉट चैरिटी, राइट। वो मीन्स ये ऐसी चीज़ों के लिए भी वो पैसे जो है वो लोन पर देते हैं, and this is not acceptable at all.
तो अच्छा हुआ कि भारत जैसे देशों ने इस पर स्टैंड लिया है कि भाई आप कोयले को हटाने की बात करें, that is not possible for now. हमारे पास अच्छी टेक्नोलॉजी आ जाएगी तब हम करेंगे। देखिए यहाँ पर USA is the largest natural gas exporter surpassing Qatar. USA produces record breaking 13.5 million barrels of oil daily, Saudi से भी ज़्यादा। लेकिन जेब में मीन्स पैसे देने की बात आती है तब they are not ex, ex, means not okay with it. तो यही चीज़ें चलेगी। और याद रखना है इन सारे देशों को कि भाई एक लिमिटेड कोटा है अब बाकी, राइट। एक मीन्स इट्स लाइक कि एक, एक लीटर की बोतल जो है तो लेट्स से कि वो 700 एम एल तक वो फिलअप हो चुकी है, अब 300 एम एल बाकी है और हमारे पास है लगभग 70 77 ईयर्स। तो अब आपने बहुत बर्बादी और तबाही मचा दी, तो अब इतने साल जो बचे हैं ना तो उसमें ये 300 की जो कैपेसिटी है तो वो डेवलपिंग देशों को यूज़ करने दो, आप जो है वो टोटली ग्रीन की तरफ आगे बढ़ जाओ जल्द से जल्द। यही बेस्ट चीज़ जो है वो इनको करने की ज़रूरत है। चलो ठीक है, Uh, that's basically everything. We have talked about this uh, topic as well in the past, isn't it? So not going uh, again into those uh, areas. And uh, I will see you soon, right? But before I go, I, ये जो एक कोर्स है उसके बारे में आप जानते होंगे, नहीं जानते तो let me tell you, limitless leadership इसका नाम है। कोर्स लॉन्च हो चुका है। हमारे कुछ स्टूडेंट्स जो हैं तो उन्होंने सेशन वन भी देखा, सेशन टू भी देखा और उनके ही रिव्यू के हिसाब से उनको सेशन टू भी काफ़ी पसंद आया। बहुत सारी चीज़ें जो है वो सीखने को मिली। And as you can see बीस से ज़्यादा लेक्चर्स आने वाले हैं। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि अभी तो बस शुरुआत हुई है, दो, दो ही मीन्स अभी बेस ही हम बनाया अभी हमने कि why leadership is important and things like that. तो अब धीरे धीरे फिर हम आगे बढ़ेंगे इसमें और बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं, कुछ केस स्टडीज़ देखेंगे और फिर जो एंड वाला पोर्शन रहेगा उसमें उनको स्पेसिफिकली बताया जाएगा, दिखाया जाएगा कि क्या क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं जिससे आप एक्शंस ले सकें लीडरशिप को लेकर। And after that you will find के they will be never be the same again. उनका जो लीडरशिप का पोटेंशियल है वो अनलॉक होना स्टार्ट हो जाएगा और फिर फॉर एवर वो ग्रो ही वो करते जाए जितने समय तक वो एक्शन लेते रहेंगे। लेकिन क्योंकि कुछ चीज़ें ही ऐसी सिखाई जाएगी कि it will become part of their habit, you know, so so that's the thing. But so that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much. God bless you all. Jai Hind.